मैं हूँ नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई दोस्तों कई बार पैरों में खिचाव और एठन यानी क्रैम्ट की समस्या हो जाती है टांगों में होने वाली इस परिशानी का वैसे तो कोई खास कारण नहीं है लेकिन शारे रिकमजोरी उठने बैठने का गलत तरीका और रिबैलन्स डाइट की अंदेखी इसकी खास वजहें हो सकती है कई बार तो टांगों में होने वाली सैंथन में थोड़ी ही देर में आराम मिल जाता है लेकिन कई बार इस तरह की समस्या अगर लगातात बनी रहे तो आगे चलकर ये काफी बड़ी दिक्कत भी पैदा कर सकती है इससे बचने के लिए दवाईयां खाने से बहतर है घरेलू तरीकों को अपनाया जाए सबसे पहले तो आप अपनी डाइट में केल्शियम से भरपूर आहार का सेवन जरूर करें क्योंकि अक्सर हड्डियों से जुड़ी कमजोरी भी इसकी वजह मानी जाती है इससे छुटकारा पाने के लिए केल्शियम से भरपूर आहार का सेवन करना शुरू करें हर रोज केल्शियम युक्त आहार का सेवन करने से फायदा मलता है दूद, हरी पत्तेदार सबजिया, फल और सूप को अपनी डाइट में शामल जरूर करें बात करेंगे अब गर्म दूद के सेवन की हर रोज रात को सोने से पहले एक गलास गर्म दूद का सेवन जरूर करें ये बेस्ट सुपरफूट में से एक है इसके सेवन से मास पेश्यों को मसबूती मिलती है इससे एठन की समस्या से निजाद मिलती है बात करेंगे वाम शावर की गुनगुने पानी से स्नान भी टांगों की एटन से आराम दिलाने में मददकार है इससे मासपेशियों की एटन में आराम मलता है तुरंत रहत पाने के लिए आप पैरों के लिए हॉट पैट का इस्तमाल भी कर सकते हैं इसके अलावा इस चीज़ का भी खयाल करें की अपनी डाइट में रोजाना एक केला जरूर ले केले में मौजूद केल्शियम हड्डियों की मजबूती के लिए लाब दायक है इसमें बहुत से पोशकत तो शारे रिक कमजोरी को दूर करने में मददकार है एठन की समस्या से छुटकारा पाने के लिए हर रोज केले का सेवन सरूर करें बात करेंगे सबसे आखिर में सरसों के तेल के मसाच की आपको करना ये है कि चार से छे चमश तेल में चार पांच मेथी दाना लें दो चुटकी सेंधा नमक लें, एक लहसुन डाल कर अच्छे से गरम कर लें फिर जब ये तेल ठंडा हो जाए तो इसे चान कर इस तेल से एठन पढ़ने वाली जगा पर मसाच करें इस से कोई साइड इफिक्ट भी नहीं होता और सरसों के तेल में मौझूद एसिटिक एसिट किसी भी तरह के दर्द से रहत पाने में मददकार होता है इस तेल से आप पैरों में मसाज जरूर करें, आपको बहुत जल्द ही फायदा महसूस होगा उम्मीद करते हैं बताएगा ये खास जानकारी आपको बेहत पसंदाई होगी इसी जानकारी के साथ दीजे हमें इजासत बहुत जल्द मिलेंगे फिलहाल अभी के लिए बोल स्काईपर बस इतना ही